आप देख रहे हैं KSN24, पल पल की खबर।
एचटीपीपी विस्तार परियोजना 500 मेगावाट के राखड़ डैम से प्रभावित ग्रामीण नौकरी, रोजगार समेत अन्य समस्याओं को लेकर राखड़ डैम के ऊपर धरने पर बैठ गए हैं। धरने के 26वें दिन बाद भी प्रबंधन ने अभी तक वार्ता नहीं की। इससे ग्रामीणों में काफी रोष व्याप्त है और अब आंदोलन तेज करने की चेतावनी दिए हैं। विद्युत उत्पादन कंपनी के हसदेव ताप विद्युत संयंत्र के विस्तार परियोजना के राखड़ डैम में ग्राम डिंडोल भाठा, चिरहुट, डोडकधरी, बिरवट व पंडरीपानी गोपालपुर की किसानों की भूमि समाहित हुई है। दो सौ उनहत्तर खातेदारों की भूमि में राखड़ डैम व पाइपलाइन बिछाई गई है। इसमें आधे लोगों को ही नौकरी दी गई, शेष लोगों को अब तक नौकरी नहीं मिली है। इससे लोगों में नाराजगी बनी हुई है। ग्रामीणों का कहना है कि टालमटोल की नीति अख्तियार की जा रही है। अधिकारी कभी कागजात रायपुर विद्युत कंपनी मुख्यालय स्वीकृति के लिए भेजने की बात कहते हैं तो कभी जल्द ऑर्डर निकालने की बात कहते हैं। मार्च माह में सात भूविस्थापितों का शारीरिक परीक्षण किया गया था, पर अभी तक नौकरी नहीं दी गई। प्रभावित ग्रामीण अपनी समस्या लेकर राखड़ डैम के पास धरना में बैठ गए हैं। जानकारी होने पर नगर पंचायत छुरी के पूर्व अध्यक्ष गोविंद सिंह राजपूत मौके पर पहुंचकर उनकी समस्याएं सुनी। ग्रामीणों ने बताया कि मंगलवार को तहसीलदार के साथ एचटीपीपी के अतिरिक्त मुख्य अभियंता लहरे समेत अन्य अधिकारियों ने वार्ता करने का आश्वासन दिया था, पर कोई भी अधिकारी नहीं पहुंचा। जमीन समाहित होने व नौकरी नहीं मिलने से उनके समक्ष जीविकोपार्जन की समस्या बनी हुई है। उन्होंने कहा कि मांग पूरी नहीं की जाती है तो आंदोलन का विस्तार किया जाएगा। इस संबंध में जनपद पंचायत उपाध्यक्ष गोविंद सिंह कंवर का कहना है कि विद्युत कंपनी प्रबंधन ने प्रत्येक खातेदार को एक एक नौकरी देने का वायदा किया गया था, पर कुछ लोगों को ही नौकरी दी गई, शेष लोग नौकरी के लिए भटक रहे हैं। टाल मटोल की नीति अपनाने के साथ ही गरीब आदिवासियों को नौकरी देने में कोई मंशा नहीं है। सभी गांव के प्रभावित लोग धरना में बैठे हैं। आंदोलन लगातार जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि डैम से राखड़ काफी उड़ रही है और पानी छिड़काव नहीं किया जा रहा है। राख की वजह से गांव का पानी मटमैला हो गया है। शिकायत के बाद भी टैंकर से पानी नहीं दिया जा रहा।
और मान लो तुम्हारे बस के बाहर बाहर चार ट्रक लगाना है, ये लगाना है, तो उनके हाथ में।
हाँ हाँ। ये लेबर तक के बाहर के काम।
धरना तो अभी तक के शांतिपूर्ण है और जहाँ तक हो सके हम शांतिपूर्ण ढंग से ही धरना धरेंगे और हमारा सलूशन भी निकल जाए। पर जिस तरीके से सी वालों ने हमारे आदिवासी भाइयों के साथ, गरीब जनता के साथ यहाँ पर छल किया है, वो बड़ा ही दुर्भाग्यपूर्ण है। और अनवरत चार साल, पाँच साल से ये हड़ताल चल रही है, रुक रुक के चल रही है, पर इसका समाधान नहीं एनटीपीसी है, इसे अपने सीएससी भी समाधान करने में बिल्कुल असफल है। और हम चाह रहे हैं कि किसी भी तरीके से इसका समाधान निकले और आम जनता को, आदिवासी भाइयों को, भू विस्थापितों को न्याय मिले, पर इसमें किसी प्रकार से कोई ठोस और सार्थक पहल नहीं की जा रही है।
आगे क्या रणनीति होगी जब इसी तरह का चलता रहेगा?
अगर इस प्रकार से लोग उपेक्षा करते रहेंगे तो इसका बहुत गंभीर परिणाम सामने आएगा। और जिस, जिन मुद्दों को लेकर के इन्होंने हड़ताल किया है, उस मुद्दे तक हमको तो पहुंचना ही पहुंचना है। इन्होंने खातेदारों का, भूस्वामियों का किसी प्रकार से परवाह नहीं किया है। ज़मीन को बालात छल करके, ठग करके, बहला करके, फुसला करके इन्होंने ज़मीन को लिया है इनसे। और आज नौकरी देने के बारे में ये लोग मौन हैं और दुनिया भर के बहाना बना देते हैं, समय पर टाइम पास करते हैं, बैठक करेंगे बोलते हैं। इनके जो सी हैं, ऊपर के जो डंगनिया रायपुर के जो अधिकारी हैं, किसी प्रकार से इंटरेस्टेड नहीं है। और यदि यदि ये परंपरा चलती रही, कोई समाधान न रहा और हड़ताल चलता रहा, तो हड़ताल को उग्र होने में, शांति भंग होने में कोई देर नहीं है, शांति भंग हो जाएगी और पूरी जवाबदारी मैनेजमेंट की होगी। बीजेपी की सरकार थी तो तब तो कुछ न्याय हुआ था। हमारे माननीय रमन सिंह जी के समय में यहाँ लोगों को नौकरी मिली थी और जब से सत्ता परिवर्तन हुआ है, दो साल हुआ है, कांग्रेस के सरकार में किसी प्रकार से राज्य शासन ने इनके न्याय के, इनको न्याय दिलाने के लिए किसी प्रकार से सुध नहीं ली है और ना ही सार्थक पहल हुई है, ना उस स्तरीय कभी बैठक हो पाई है।
हमने पहले इन लोगों को सूचना दी N T C S C B वालों को कि हम लोगों का नौकरी करके तो इन लोग कई बार जो है ऐसे आंदोलन कराया, लेकिन किसी को नौकरी नहीं दिया और कुछ लोगों को दिया गया है, बाकी शेष बचे हुए हैं। और सभी को जिस समय ज़मीन अधिग्रहण किए उस समय जो है ज़मीन नौकरी देने का वादा किया था कि हम लोग सभी प्रत्येक खातेदार को एक एक नौकरी देंगे, ऐसा करके बोले। लेकिन ये टाल मटोल करके आज तक ये हमारे गरीब आदिवासी लोगों को घुमाया जा रहा है, जिसकी वजह से परेशान उग्र होकर के अभी एक तारीख से धरना प्रदर्शन में बैठे हुए हैं यहाँ पे, और आज 24 तारीख हो गया, लेकिन अभी तक सी एस सी बी के द्वारा कोई जो है आश्वासन नहीं दी गई है। और हम चाहते हैं कि अगर ऐसी स्थिति रहे तो आगे तक आंदोलन चलता रहेगा और हम जितने जो है नौ बिंदुओं का मांग किए हैं उसमें पालन होगा, तभी हम हड़ताल को यहाँ से तोड़ेंगे। ये हम लोगों का गांव वाले पूरे गांव डिंडोल भाटा इधर पाँच सात गांव हैं, सभी गांव के लोग, प्रभावित गांव के लोग जो है यहाँ पर बैठे रहेंगे।
और यहाँ और है ये लोग कोई सुविधा नहीं करते कि गर्मी के दिनों में राखड़ यहाँ का इतना उड़ता है, जैसे कुछ पानी का छिड़काव करना है कुछ नहीं करते। जैसे हम लोग शादी विवाह का समय आता है माह जुलाई अगस्त ये, ये में जनवरी से लेकर के तीन चार महीना हम लोगों के गांव में इधर शादी विवाह का कार्यक्रम रहता है। उस समय इनको बोला जाता है कि भाई राखड़ को गीला करके रखो, तो ये गीला नहीं करते। इसको भी मतलब जो है अपन लोग गांव के लोग ठान लिए कि डैम में हाँ है ठीक है बना लिए है, लेकिन राखड़ को गीला करके रखे, तभी हम जो है आगे की ये करेंगे, बाकी ऐसी तो अभी बंद ही रखना है। से ये राखड़ डैम बनी हुई है तब से राखड़ की जो है पानी जो है एकदम मटमैला लाल कलर का और पीने में बहुत यह पी नहीं पाते। तो चाहते हैं गांव वाले कि कहीं से पानी इन लोगों के लिए तो व्यवस्था करनी चाहिए। अब राखड़ डैम बन गया तो यहाँ का पानी पर पूरा दूषित हो गया, जल जमीन जो है यहाँ का हरा भरा जंगल था, यहाँ पे खेत सब तो चला गया राखड़ डैम में, बाकी पीने का पानी भी ख़राब है। तो चाहते हैं कि गांव वालों को किसी टैंकर के माध्यम से इनको दिया जाए।
नौकरी के लिए बैठे हैं।
क्या है पूरा मामला बताइए।
पूरा मामला ये है, इतना दिन से बोले हैं, आठ साल हो गया नौकरी देंगे करके, आज तक नौकरी नहीं मिला है हम लोग को।
हम्म। तो अभी क्या चाह रहे हैं कि कितने दिन से बैठे हैं यहाँ पे?
बहुत देर से बैठे हैं, दस बजे का नाम लिए थे, दस बजे तक पहुँचे नहीं हैं, अभी तक हम लोग यहाँ पर बैठे हैं।
कितने दिन से हो गया ये हड़ताल?
चौबीस दिन हो गए, चौबीस दिन से आज तक कुछ भी सुनवाई नहीं हुआ है यहाँ पे।
हम्म। आगे आप क्या करेंगे जब इसी तरह चलता रहेगा?
हड़ताल जारी रखेंगे और क्या करेंगे।
कोरबा से KSN24 के लिए संतोष दीवान की रिपोर्ट।